हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है Trapezoidal Rule. ठीक है, तो इस Trapezoidal Rule के अंदर मैं आप लोगों को इस एग्जांपल को सॉल्व करना बताऊंगा कि कैसे इस एग्जांपल को सॉल्व किया जाता है बाय यूजिंग Trapezoidal Rule के थ्रू। ठीक है, देखो इसमें एन की वैल्यू जो आपको दिया गया है फाइव दिया गया है। ठीक है, फाइव इक्वल्स पार्ट्स के अंदर हमें क्या करना है, इसको डिवाइड करना है। ठीक है, और up to five decimal places, five decimal places के मतलब हुआ कि जैसे हमारा जो भी डेसिमल के बाद की संख्या आएगा ना, जैसे दो, चार, छः, आठ, दस, इस टाइप का कोई संख्या आएगा तो हमें क्या करना है, डेसिमल से फाइव डिजिट लेना है, one two three four five, five digit तक ही हमें काउंट करना है और बाकी के जो रिमेनिंग डिजिट होगा उसे हम क्या करेंगे, छोड़ देंगे। ठीक है, तो ये होता है हमारा फाइव डिजिट प्लेसेस तक। ठीक है, तो चलो देखो इसे हम कैसे सॉल्व करते हैं और कैसे इसका आंसर को निकालते हैं। ठीक है फ्रेंड, देखो ये जो क्वेश्चन है मैं ऑलरेडी एक प्रीवियस लेक्चर के अंदर बता चुका हूँ, जिसमें ये वाला जो रूट है रूट नहीं था। ठीक है, लेकिन इस वीडियो के अंदर जो मैं क्वेश्चन कवर किया हूँ, इस क्वेश्चन में क्या है कि ये जो नीचे वाला पार्ट्स है ना, ये रूट के अंदर फंसा हुआ है। ठीक है, तो इसको कैसे हम सॉल्व करते हैं बाय यूजिंग Trapezoidal Rule के थ्रू, ये चीज़ें हम आपको अब बताएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले देखो हम लिखेंगे सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में जो भी हमें क्वेश्चन में चीज़ें दिया गया है उन सभी चीज़ों को लिखना है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे लोअर लिमिट है हमारा जीरो, अपर लिमिट है वन, तो हम लिखेंगे एक equal to x zero equal to zero. ठीक है, और बी की वैल्यू है हमारा क्या, वन। ठीक है, बी मतलब क्या होता है, अपर लिमिट, ए मतलब क्या होता है, लोअर लिमिट। ठीक है, अब देखो फाइव इक्वल्स पार्ट्स के अंदर हमें डिवाइड करना है। इसका मतलब कि हमारा जो ये integral है, इस integral के अंदर जो एन की वैल्यू है कितना है, फाइव है। ठीक है, अब देखो इसके अंदर एच की वैल्यू नहीं दिया गया है। ठीक है, मतलब कि h equal to zero point five ऐसा कुछ नहीं लिखा गया है। ठीक है, तो नहीं लिखा गया है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एच की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो कैलकुलेट करने के लिए मैं एच का फार्मूला यूज करूँगा, b minus a divide by n. B की वैल्यू हमारा वन है, ए की वैल्यू हमारा जीरो है, डिवाइड में एन, एन की वैल्यू हमारा फाइव है। ठीक है, तो इसे हम डिवाइड करेंगे तो वन बाई फाइव आएगा। वन बाई फाइव को अगेन हम डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा जीरो पॉइंट टू, ये हमारा एच की वैल्यू होगा। ठीक है, तो I hope आप लोगों को यहाँ तो कॉन्सेप्ट समझ में आ चुका होगा कि कैसे हम इस Trapezoidal Rule के थ्रू इस क्वेश्चन के अंदर एच की वैल्यू हम निकाल रहे हैं। ठीक है, क्योंकि देखो Trapezoidal Rule जब आप पढ़ते हो ना तो इसमें कुछ फार्मूला होता है। ठीक है, जो कि मैं, मैं इस वीडियोस के अंदर डिस्कस करूंगा कि इसका फार्मूला क्या होता है। ठीक है, अब देखो इसके अंदर एच का वैल्यू हमें ज़रूरत पड़ता है। ठीक है, एच की वैल्यू हमें कैलकुलेट करना पड़ता है। ठीक है, इसीलिए हमने एच की वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट करके रख लिया, ताकि जब भी हमें फार्मूले के अंदर एच की वैल्यू डालना हो, ये वाला जीरो पॉइंट टू मैं पुट कर लूँगा। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, आपको कैलकुलेट करना है वाई जीरो की वैल्यू, वाई वन की वैल्यू, वाई टू की वैल्यू, वाई थ्री की वैल्यू, ठीक है, अप टू कितना तक कैलकुलेट करना है, वाई फाइव तक कैलकुलेट करना है, ठीक है। क्योंकि देखो यहाँ पे हमारा जो एन की वैल्यू है फाइव है, ठीक है, तो इसीलिए हम क्या करेंगे, वाई फाइव तक की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। इसके करस्पॉन्डिंग में मैं क्या कैलकुलेट करूँगा, एक्स जीरो की वैल्यू कैलकुलेट करूँगा, एक्स वन की वैल्यू करूँगा, एक्स टू की वैल्यू करूँगा, अप टू एक्स फाइव तक कैलकुलेट करूँगा, ठीक है। क्यों कैलकुलेट करूँगा, इसलिए मैं कैलकुलेट करूँगा कि जब भी मैं वाई जीरो की वैल्यू निकालने जाऊँगा ना, तो हमें एक्स जीरो की वैल्यू की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इसीलिए मैं इसको कैलकुलेट करके रख लेता हूँ कि जब भी मैं वाई जीरो की वैल्यू निकालूँ, मैं डायरेक्टली क्या करूँगा, एक्स जीरो की वैल्यू यूज करूँगा और वाई जीरो की वैल्यू कैलकुलेट कर लूँगा, ठीक है। इसी तरीके से वाई वन में हम क्या करेंगे, एक्स वन की वैल्यू यूज करेंगे और वाई वन को निकालेंगे। फिर वाई फिर हम वाई टू में क्या करेंगे, यहाँ पे एक्स टू की वैल्यू यूज करेंगे और वाई टू निकालेंगे, ठीक है। तो इसको मैं आप लोगों को एक टेबल के ज़रिए समझा रहा हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए कि इसको कैसे निकाला जाता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक टेबल बनाना है, टेबल के अंदर तीन कॉलम बनाना है, जिसमें फर्स्ट में आपको लिखना है नंबर, सेकंड में ये फार्मूला यूज करना है, इस फार्मूले की मदद से आपको मिलेगा एक्स की वैल्यू, ठीक है। और ये जो y, y की वैल्यू निकालने के लिए आपको ये जो फंक्शन दिया गया है क्वेश्चन के अंदर, ये function d x divide by under root one plus x square, इस फंक्शन को आपको यहाँ पे यूज करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ से मिलेगा ए वाई की वैल्यू और यहाँ से मिलेगा आपको एक्स की वैल्यू, ठीक है। और ये नंबर डिनोट करेगा कि आप कौन से नंबर पे एक्स की वैल्यू निकाल रहे हो और कौन सी नंबर पे आपको वाई की वैल्यू निकाल रहे हो, ठीक है। तो चलो हम एक एक करके निकालते हैं, फिर आगे की चीज़ें देखते हैं। सबसे पहले मैं एन इजकल टू जीरो पे निकाल रहा हूँ। एन इजकल टू जीरो के लिए मैं यहाँ पे फार्मूला में एन की जगह पे मैं जीरो रखूँगा, ठीक है। और x zero plus n multiply h, n x zero की वैल्यू देखो आपका है जीरो, तो हम यहाँ पर जीरो यूज करेंगे, प्लस है तो प्लस एन, अब प्लस के प्लस और एन, एन एन की वैल्यू क्या है, यहाँ पे मैं एन की वैल्यू जीरो लिया हूँ, ठीक है, तो मैं यहाँ पे जीरो यूज करूँगा, ठीक है। मल्टीप्लाई का मल्टीप्लाई और एच, एच की वैल्यू मेरा जीरो पॉइंट टू है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे जीरो पॉइंट टू यूज करूँगा, ठीक है। इसको मैं कैलकुलेटर से सॉल्व करूँगा तो मेरा आंसर आएगा जीरो, ठीक है। अब इस जो एक्स जीरो की वैल्यू है जीरो, इसको मैं इस फंक्शन के अंदर एक्स की जगह पे रखूँगा तो मेरा वाई जीरो की वैल्यू निकलेगा, ठीक है। तो वाई क्या वाई और एन, एन की जगह पे जीरो लिया हूँ तो मैं यहाँ पे जीरो रखूँगा, ठीक है। और one by one plus वो अंडर रूट वन प्लस और एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर मतलब कि जीरो का स्क्वायर, ये जो एक्स जीरो की वैल्यू है जीरो, इसको मैं यहाँ पे एक्स की जगह पे रखूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे रखूँगा तो यहाँ पे आएगा जीरो का स्क्वायर, तो one by under root one आएगा। इसको मैं डिवाइड करूँगा तो मेरा आंसर आएगा वाई जीरो की वैल्यू वन, ठीक है। तो इस टाइप से करके मैं वाई जीरो की वैल्यू निकालूंगा और एक्स जीरो की वैल्यू निकालूंगा, ठीक है। अब एन इक्वल टू वन पे फिर अगेन कैलकुलेट करूंगा, तो मैं एन इक्वल टू वन पे कैलकुलेट करूंगा तो एक्स की एक्स आएगा, एन की जगह पे मैं वन रखूंगा और एक्स जीरो की वैल्यू मेरा कितना है जीरो है, तो मैं यहाँ पे जीरो रखूँगा, प्लस का प्लस, और एन, एन कितना है मेरा एन इक्वल टू वन लिया हूँ तो मैं यहाँ पे वन रखूँगा, मल्टीप्लाई एच, एच कितना है मेरा जीरो पॉइंट टू है तो मैं यहाँ पे जीरो पॉइंट टू रखूँगा। इसको कैलकुलेटर से सिंप्लीफाई करूँगा तो मेरा आंसर आएगा जीरो पॉइंट टू, ठीक है। तो एक्स वन की वैल्यू अब मेरा मिला जीरो पॉइंट टू, ठीक है। अगेन एक्स वन की वैल्यू यानी जीरो पॉइंट टू इस फंक्शन के अंदर एक्स की जगह पे रखूँगा तो मेरा वाई वन का वैल्यू मिलेगा, ठीक है। तो मैंने फंक्शन को लिखा, फंक्शन में एक्स, एक्स वाई है मतलब कि जीरो पॉइंट टू का स्क्वायर मैं एक्स की जगह पे रख दिया, ठीक है। तो इसको मैंने सिंप्लीफाई किया तो मेरा वाई वन का वैल्यू मिला zero point nine eight zero five eight, ठीक है। फ्रेंड देखो डेसिमल की बाद की संख्या nine eight zero five eight मतलब कि एक दो तीन चार पाँच, फाइव जो डिजिट है इस फाइव डिजिट तक मैं डेसिमल के बाद की संख्या लिया हूँ, ठीक है। क्योंकि देखो क्वेश्चन के अंदर फाइव डेसिमल प्लेसेस तक बोला गया था, ठीक है। तो इसीलिए मैंने क्या किया, यहाँ फाइव डेसिमल प्लेसेस तक ही लिया हूँ, ठीक है। I hope आप लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया होगा। और फिर अगेन मैं निकालूंगा एन इक्वल टू टू पे एक्स टू की वैल्यू और वाई टू की वैल्यू, ठीक है। तो x n equal to two पे मैं लिखूंगा तो यहाँ पे एन की जगह पे टू आएगा, एक्स की वैल्यू रखूँगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई में एन, एन इक्वल टू दो लिया हूँ तो मैं दो रखूँगा, एच की जगह पे मैं रखूँगा जीरो पॉइंट टू, ठीक है। इसको मैं कैलकुलेटर से सॉल्व करूँगा तो जीरो पॉइंट फोर आएगा मेरा एक्स टू की वैल्यू, ठीक है। इस एक्स टू की वैल्यू क्या करूँगा मैं अपने फंक्शन के अंदर रखूँगा, ठीक है। तो जब मैं एक्स टू की वैल्यू इस फंक्शन के अंदर रखूँगा तो जीरो पॉइंट फोर का स्क्वायर आएगा, इसको मैं सिंप्लीफाई करूँगा कैलकुलेटर से तो मेरा वैल्यू आएगा zero point nine two eight four eight, ठीक है। तो ये हमारा वाई टू की वैल्यू होगा, ठीक है। तो फ्रेंड I hope आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा कि कैसे कैसे हम वैल्यू निकाल रहे हैं, ठीक है। इसी टाइप से हम एन इक्वल टू थ्री पर निकालेंगे, एन इक्वल टू फोर पर निकालेंगे, ठीक है। तो हमारा वाई फोर का वैल्यू मिलेगा और एक्स फोर का वैल्यू मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले आपको x, x two, x three, x four का मतलब कि ये वाला वैल्यू निकालना है और इस वाली वैल्यू को आपको फंक्शन के अंदर रखना है एक्स की जगह पे, तो आपको वाई थ्री का वैल्यू मिलेगा, ठीक है। जैसे एक्स फोर का वैल्यू मिला आपका जीरो पॉइंट एट, ठीक है। अब इस जीरो पॉइंट एट को आपको फंक्शन के अंदर रखना है तो आपको वैल्यू मिलेगा जीरो पॉइंट seven eight zero eight seven, ठीक है, ये आपका वैल्यू मिलेगा वाई फोर का, ठीक है। तो ये वाला वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा ताकि आप लोग फंक्शन के अंदर यूज कर पाओ, ठीक है। इसी टाइप से आपको वाई तक, वाई फाइव तक निकालना है, ठीक है। तो वाई फाइव तक निकालने के लिए again n equal to five तक आपको निकालना पड़ेगा एक्स फाइव की वैल्यू और वाई फाइव की वैल्यू, ठीक है। तो चलो हम निकालते हैं फ्रेंड। अगेन हम एन इक्वल टू फाइव पर निकालेंगे तो हमारा एक्स फाइव का वैल्यू मिलेगा वन, ठीक है, और वाई फाइव का वैल्यू मिलेगा हमारा zero point seven zero seven one one, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक्स फाइव का वैल्यू है वन, इस वन को मैं फंक्शन के अंदर रखूँगा एक्स की जगह पे तो वन का स्क्वायर बनेगा और इसको मैं कैलकुलेटर से सिंप्लीफाई करूँगा तो मेरा वैल्यू मिलेगा zero point seven zero seven one one, ये हमारा वाई फाइव का वैल्यू मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ तक हम निकालेंगे और उसके बाद हम स्टॉप हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन में एन इक्वल टू फाइव था, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वाई फाइव तक ही वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो हमने कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे स्टॉप हो जाएंगे, ठीक है, और सिंपली लिखेंगे apply trapezoidal rule formula. अब इस फार्मूले को हम लिखेंगे trapezoidal rule का और बारी बारी से हम क्या करेंगे, टेबल से वैल्यू ले आएंगे और इस फार्मूले के अंदर पुट कर देंगे, हमारा इजीली आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो चलो कैसे हम पुट करेंगे एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हमारा ये फार्मूला होता है ये trapezoidal rule का, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ हमारा यहाँ पे क्या करना है, फंक्शन है तो हम यहाँ पे फंक्शन लिखेंगे जो कि मेरा फंक्शन था क्वेश्चन के अंदर, ठीक है। उसके बाद हमारा ये फार्मूले के अंदर एच बाई टू है trapezoidal rule के अंदर, तो हम यहाँ पे बाहर में एच बाई टू लिखेंगे और y zero y n, y zero y n का मतलब हुआ कि वाई जीरो और वाई फाइव का वैल्यू एक जगह हम ऐड करेंगे, प्लस का प्लस, और बाकी के जो रिमेनिंग वैल्यू बच रहा है y one y two y three y four, इन सभी वैल्यू को एक जगह ऐड करेंगे और दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो देखो ये हमारा कुछ फॉर्मूला बनेगा, ठीक है। तो अगर हमारा डेटा देखो, अभी तो हमारा data n equal to five तक था, तो हमने क्या किया, वाई जीरो और प्लस कर दिया वाई फाइव की वैल्यू को, ठीक है। अगर मान लो यहाँ पे, ठीक है, अगर हमारा data n equal to seven तक होता तो क्या होता, हम यहाँ पे y zero plus y seven को एक जगह रखते और बाकी के जो रिमेनिंग बाकी के जो रिमेनिंग वैल्यू बचते जैसे y one y two y three, इन सभी वैल्यू को हम एक जगह रखते और दो से मल्टीप्लाई करते, ठीक है। तो ये कुछ कॉन्सेप्ट होता है आपका trapezoidal rule का, ठीक है। जैसे जैसे हमारा डेटा बढ़ता है, मतलब कि जैसे जैसे हमारा एन की वैल्यू इंक्रीज होता है वैसे वैसे हमारा फार्मूला कुछ चेंज होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे एच की जगह पे मैं रखूँगा ज़ीरो पॉइंट टू और डिवाइड में टू, तो हम यहाँ पे टू रखेंगे क्योंकि एच की वैल्यू हमारा ज़ीरो पॉइंट टू था, ठीक है। उसके बाद वाई जीरो और वाई फाइव को हम एक जगह प्लस करेंगे तो वाई जीरो और वाई फाइव का वैल्यू हम टेबल से ले आएंगे। तो देखो टेबल के अंदर वाई जीरो का वैल्यू वन है और वाई फाइव का, और वाई फाइव का वैल्यू है हमारा zero point seven zero seven one one, ठीक है। तो इस वैल्यू को हम लिखेंगे यहाँ पे वाई जीरो और वाई फाइव की जगह पे, तो one plus zero point seven zero seven one one, ठीक है। इन दोनों वैल्यू को हमने लिखा और टू बाहर में मैंने लिखा। अब Y one, Y two, Y three, Y four का वैल्यू हम यहाँ पे लिखते जाएंगे टेबल से। तो देखो वाई वन का वैल्यू है मेरा, मेरा वाई वन का वैल्यू है zero point nine eight zero five eight, Y two का वैल्यू है मेरा zero point nine two eight four eight, ठीक है, और वाई थ्री का वैल्यू है मेरा zero point eight five seven four nine, ठीक है, और वाई फोर का वैल्यू है मेरा zero point seven eight zero eight seven, ठीक है। तो Y two, Y three, Y four और वाई वन का जो वैल्यू है, वाई वन का जो वैल्यू है, इन सभी वैल्यू को हम क्या करेंगे, फॉर्मूले के अंदर पुट करेंगे, ठीक है। तो चलो पुट करते हैं। यहाँ पे मैंने क्या किया, Y one, Y two, Y three, Y four का वैल्यू एक एक करके पुट कर दिया टेबल से ले आकर के, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसे जीरो बाई टू को हम इधर यहाँ पे बाहर रखेंगे और इन दोनों में प्लस करेंगे तो मेरा आएगा zero one point seven zero seven one one, ठीक है। यहाँ पे दो बाहर में आएगा और इन सबको क्या करना है, सम करना है, ठीक है। हमने ऐड करा कैलकुलेटर से तो मेरा वैल्यू आया three point five four seven four two, ठीक है। अगेन इन दोनों में मल्टीप्लाई करेंगे तो मेरा वैल्यू आएगा seven point zero nine four eight four, ठीक है। ये हमारा वैल्यू आएगा इन दोनों में मल्टीप्लाई करने से, ठीक है। और ये एज it is का एज it is हम यहाँ पे रखेंगे, ठीक है। अगेन इन दोनों में हम प्लस करेंगे तो मेरा वैल्यू आएगा eight point eight zero one nine five, ठीक है। फिर इन दोनों में, इसमें और जीरो पॉइंट टू में मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो मल्टीप्लाई करूंगा तो one point seven six zero three nine आएगा, ठीक है। और डिवाइड में मेरा दो है तो मैं यहाँ पे दो रखूँगा, ठीक है। इसे मैं कैलकुलेटर से डिवाइड कर दूंगा तो मेरा वैल्यू आएगा zero point double eight zero one nine five और यही मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड इस टाइप से हम Trapezoidal Rule के थ्रू किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो क्वेश्चन हमारा रूट के अंदर फंसा हुआ रहता है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.